तो हेलो बच्चों, स्वागत है आपका इंग्लिश की क्लास नेक्स्ट में, ठीक है। अभी तक आप पढ़ चुके थे प्रेजेंट इंडेफिनिट और प्रेजेंट कंटिन्यूअस, ठीक है ना। और present perfect भी हमने पढ़ लिया था। आज स्टार्ट करेंगे present perfect के सेंटेंस का प्रैक्टिस करेंगे इंग्लिश टू इंग्लिश में, ठीक है ना। तो थोड़ा सा पहले मैं आपको रिवीजन करा देता हूँ कि present perfect में आपने क्या पढ़ा था। present perfect, इसके अंदर आपने दो हेल्पिंग वर्ब्स पढ़ी थी। फर्स्ट थी आपकी हैज और सेकंड थी आपकी हैव, ठीक है ना। हैज आपने पढ़ा था, यूज होती है ही, she, it, name और सिंगुलर के साथ, ठीक है। और सेम आपने हैव पढ़ा था I, we, you, they and plural के साथ, ठीक है। इसी के साथ साथ आपने देखा था कि इसमें हमने फोर टाइप्स पढ़ रहे थे अंदर। सबसे पहला था आपका अफर्मेटिव। अफर्मेटिव का अपना एक स्ट्रक्चर है, ठीक है ना। किसी भी सेंटेंस को बनाने का अपना एक पहले स्ट्रक्चर होता है। तो अफर्मेटिव का स्ट्रक्चर क्या है? सबसे पहला आता है आपका सब्जेक्ट, उसके बाद हेल्पिंग वर्ब, उसके बाद आपका आता है वर्ब, इसमें वर्ब की थर्ड फॉर्म आती है, ठीक है। और उसके बाद आता है आपका ऑब्जेक्ट। नेक्स्ट आता है आपका इसमें नेगेटिव। नेगेटिव में नॉट इंक्लूड हो जाता है। इसका स्ट्रक्चर क्या था? सबसे पहले सब्जेक्ट, उसके बाद हेल्पिंग वर्ब, उसके बाद नॉट, उसके बाद वर्ब की थर्ड फॉर्म, बी की थर्ड फॉर्म लिख देता हूं मैं, उसके बाद आपका आ जाता है आपका ऑब्जेक्ट, ठीक है। थर्ड आता है आपका यस नो टाइप, जिसमें आप आंसर यस और नो में देते हो। इसका स्ट्रक्चर क्या था? स्ट्रक्चर में देख लेते हैं। सबसे पहले आपका है यहाँ पर हेल्पिंग वर्ब, उसके बाद आपका सब्जेक्ट, उसके बाद आपका आ, एक मिनट नॉट, उसके बाद आपका वर्ब की थर्ड फॉर्म, उसके बाद आपका ऑब्जेक्ट। जो चार सारी चीजें मैं लिख रहा हूँ पढ़ा चुका हूँ पहले ही, ठीक है ना। एक छोटा सा रिवीजन करा रहे हैं बस। लास्ट आता है आपका डब्ल्यू एच टाइप, इसी को हम बोलते हैं क्वेश्चन वर्ड टाइप, ठीक है। इसमें आप आंसर देते हो एक सेंटेंस में। यस नो टाइप में आप आंसर देते हो यस और नो में जब आपसे क्वेश्चन कराया जाता है, और क्वेश्चन वर्ड टाइप में आंसर देते हो एक सेंटेंस में, ठीक है। इसके इसका स्ट्रक्चर हो जाएगा आपका सबसे पहले क्वेश्चन वर्ड, उसके बाद हेल्पिंग वर्ब, उसके बाद सब्जेक्ट, उसके बाद नॉट है तो नॉट लगाओगे वरना नहीं, उसके बाद वर्ब की थर्ड फॉर्म और लास्ट में ऑब्जेक्ट और फाइनली क्वेश्चन मार्क, क्योंकि क्वेश्चन पूछा गया है, ठीक है ना। तो एक बार ये अच्छे से देख लो, लास्ट का रिवीजन है, ठीक है। इन्हीं के बेसिस पर आज काम करेंगे। तो आगे चलते हैं, प्रैक्टिस करते हैं।
तो सेंटेंस फर्स्ट दे रखा है आपका, Rohit has, Rohit have gone to Kanpur. तो रोहित नाम का व्यक्ति है, यानी कि अपने आप में क्या है, सब्जेक्ट, ठीक है। उसके बाद आगे आपके हेल्पिंग वर्ब हैव, उसके बाद वर्ब, वर्ब की थर्ड फॉर्म, उसके बाद टू और कानपुर, ठीक है ना। गॉन के साथ तो टू चल रहा है, ठीक है ना। तो ये देखा आपने, सबसे पहले क्या है, सब्जेक्ट है, उसके बाद हेल्पिंग वर्ब है, ये भी ठीक है, उसके बाद वर्ब है, ये भी ठीक है, और उसके बाद क्या आपका ऑब्जेक्ट। पर दिक्कत कहाँ आई, दिक्कत यहाँ पर आई कि रोहित अपने आप में क्या है, सिंगुलर है। सिंगुलर यानी कि नेम है अपने आप में एक, इसलिए तो सिंगुलर है, ठीक है ना। एक है दिख रहा है रोहित, उसके साथ हैव ना लगकर क्या आएगा, हैज। तो करेक्ट सेंटेंस होगा Rohit has gone to Kanpur. Second sentence है Vijay has write the story. तो यहाँ पर देखो विजय अपने आप में सब्जेक्ट, ये भी ठीक है, हेल्पिंग और हैज ये भी ठीक है, राइट वर्ब ये भी ठीक है, जो करेक्शन रखा है यहाँ पे। उसके बाद आपका ऑब्जेक्ट ये भी ठीक है, ठीक है। पर दिक्कत कहाँ पर है कि विजय के साथ हैज आ रहा है, बिल्कुल ठीक है, पर जैसे आप राइट के पास जाते हो, वर्ब के पास जाते हो, तो आपको पता है कि वर्ब की कौन सी फॉर्म लगती है इसमें, थर्ड फॉर्म। तो राइट की थर्ड फॉर्म होती है रिटर्न, ठीक है, यहाँ पर लिख देता हूँ मैं साइड में, राइट की थर्ड फॉर्म होती है रिटर्न। तो यहाँ पर क्या आ जाएगा, रिटर्न। तो कल लास्ट क्लास में हमने वर्ब की फॉर्म सी पढ़ी थी, ठीक है ना। उसके बाद है थर्ड आपका आई हैज रिकॉग्नाइज्ड यू। तो आई के साथ सबसे पहले देखो हैज आएगा, हैव आएगा, ठीक है। अब बार बार नहीं लिखूंगा मैं यहाँ पर हैज, सब्जेक्ट, हेल्पिंग वगैरह वगैरह, आप देखते हो इसको अपने हिसाब से समझते रहो। तो आई के साथ क्या आएगा, हैव, क्योंकि आई को हम कहाँ पर काउंट करते हैं, प्लूरल में, और रिकॉग्नाइज्ड का हो जाए, रिकॉग्नाइज का हो जाएगा रिकॉग्नाइज्ड, ठीक है। बाकी सेंटेंस करेक्ट है। उसके बाद फोर्थ सेंटेंस है your friend has Kanpur reached, ठीक है ना। अब इसको समझने की कोशिश करो, सबसे पहले आपका सब्जेक्ट आ गया, सब्जेक्ट अपने आप में योर फ्रेंड है, ठीक है। उसके बाद आपका हेल्पिंग वर्ब भी आ गया, ये भी अपने आप में ठीक है। जैसे ही आप देखते हो कानपुर, कानपुर कहीं ना कहीं अपने आप में ऑब्जेक्ट है, और उसके बाद आता है आपका वर्ब, ठीक है ना। तो हमारे स्ट्रक्चर में कहीं ना कहीं गड़बड़ हुई है ना। सेंटेंस में देखोगे मैंने बताया था कि सबसे पहले आपका क्या आ रहा था यहाँ पर, वर्ब आ रहा था, उसके बाद ऑब्जेक्ट आ रहा था, ठीक है ना। तो अब पहले क्या आएगा, वर्ब आएगा। तो रीच जो आपका वर्ब है वो यहाँ पर आ जाएगा रीच्ड, और उसके बाद आ जाएगा कानपुर, ठीक है। बाकी पूरा सेंटेंस एकदम सही है। Raju has not gone to her village, तो राजू अपने आप में सब्जेक्ट है, उसके साथ हैज आना एकदम सही है क्योंकि राजू अपने आप में सिंगुलर है। उसके बाद हेल्पिंग वर्ब के बाद नॉट आना एकदम सही है, उसके बाद वर्ब की थर्ड फॉर्म गॉन भी सही है। पर जैसे हमने देखा यहाँ पर हर विलेज आ रहा है, तो मैंने आपको बताया था अपने के लिए हम यूज करते हैं ही के साथ हिज, ठीक है, और शी के साथ हर, ठीक है ना। तो कहीं ना कहीं राजू अपने आप में क्या है, लड़का है, यानी राजू किसको रिप्रेजेंट करता है, बॉय को, ठीक है ना। और अगर गर्ल होती तो वो किसको रिप्रेजेंट करती है, शी को। तो राजू के साथ क्या आएगा, हिज आएगा। तो सेंटेंस करेक्ट क्या हो गया, Raju has not gone to his village. चलो आगे चलते हैं। क्वेश्चन सिक्स कह रहा है he has not tell a lie. He अपने आप में सब्जेक्ट है, उसके साथ हैज लगना हेल्पिंग वर्ब एकदम ठीक है, उसके बाद नॉट भी ठीक है। अब आता है आपका वर्ब टेल, ठीक है ना। तो हमारा वर्ब है टेल। टेल का मतलब होता है बोलना। टेल की थर्ड फॉर्म होती है टोल्ड। और आप इस बात को अच्छे से जान चुके हैं कि present perfect के अंदर हम टेल वर्ब की थर्ड फॉर्म का यूज कर रहे हैं। तो यहाँ पर आ जाएगा she has not told a lie. Lie का मतलब होता है झूठ बोलना, झूठ, ठीक है ना। सेवन सेंटेंस है the bus have not come yet, यानी बस अभी तक नहीं आई है। तो इधर देखो सब्जेक्ट आपका है द बस। अब आप एक बात बताओ, द बस आप देख पा रहे हो तो ये बस सिंगुलर है या प्लूरल है? अगर बसेस होता तो प्लूरल होता, और प्लूरल होता तो यहाँ पर हैव आना सही था, पर द बस अपने आप में सिंगुलर है तो यहाँ पर आएगा has. The bus has not come yet, ठीक है। अब यहाँ पर आपने कम देखा ना, तो कम की थर्ड फॉर्म कम ही होती है, यानी सेकंड फॉर्म क्या होती है कम, सेकंड फॉर्म होती है केम, और थर्ड फॉर्म होती है कम, ठीक है। अभी आपने फर्स्ट फॉर्म का यूज करना सीख लिया प्रेजेंट के अंदर, और थर्ड फॉर्म का यूज करना सीख लिया। अब बची आपकी second form. Second form use, use होगी आपकी पास्ट इंडेफिनिट में, यानी कि आने वाले सेंटेंसों में, ठीक है ना। जो मैंने कल वीडियो बनाई थी ना, तो सारी सेकंड फॉर्म पास्ट इंडेफिनिट में यूज होनी है। क्वेश्चन नंबर एट बोला है Shivam has not buy the car, ठीक है, यानी शिवम नाम का व्यक्ति है, ठीक है, जो अपने आप में सिंगुलर है, ठीक है, तो उसके साथ हैज आना एकदम सही है, उसके बाद नॉट आना भी एकदम सही है। तो यहाँ पर काम क्या कर रहा है वो, बाय। बाय का मतलब होता है खरीदना, ठीक है, यानी आपके वर्ब क्या है बाय, पर बाय अपने आप में फर्स्ट फॉर्म है, बाय की थर्ड फॉर्म होती है बॉट। और हमें इस चीज में ये अच्छे से देखना है कि यहाँ पर वर्ब की थर्ड फॉर्म यूज हो रही है नहीं हो रही। तो Shivam has not bought the car, ठीक है, सेंटेंस कुछ इस तरीके से बनेगा। उसके बाद सेंटेंस नंबर नाइन है the, the does has not bark. देखो डज नहीं होगा, यहाँ पर डॉग होंगे, हाँ यहाँ पर क्या होगा, डज की जगह डॉग होंगे, ठीक है ना। ओके, ये डॉग्स कर लेते हैं इसको, ठीक है ना। The dogs has not bark at the thieves, मतलब जो कुत्ते हैं वो चोरों के ऊपर नहीं भूख चुके, भूख, भूख रहे थे, भूख नहीं थे, भूखे थे, ठीक है। तो यहाँ पर आएगा द डॉग्स, तो डॉग्स अपने यहाँ पे बहुत सारे हैं, इसलिए यहाँ पर हैज ना आकर क्या आएगा, हैव, ठीक है। उसके बाद क्या है, बार्क का मतलब होता है भौंकना, ठीक है, बार्क का मतलब होता है भौंकना, और बार्क की थर्ड फॉर्म पहले से आ रही है, बार्क तो अपने आप में ठीक है। तो सेंटेंस बनेगा the dog have not barked at the thieves. Thief thief होते हैं चोर आपका, ठीक है। सेंटेंस टेन है हैज इट रेन टुडे, ठीक है ना, ये यस नो टाइप वाला क्वेश्चन है, क्या आज बारिश हुई थी या क्या बारिश हुई है, ठीक है ना, क्या आज बारिश हुई है, तो has it rain today, it के साथ हैज आना बिल्कुल सही है क्योंकि इट सिंगुलर पर सिंगुलर में यूज होता है। अच्छा, उसके बाद वर्ब है आपका रेन, रेन का मतलब होता है बारिश होना, एक रेन का मतलब होता है बारिश और एक होता है बारिश के होने को भी रेन बोलते हैं, ठीक है ना। तो रेन अपने आप में फर्स्ट फॉर्म है, इसकी थर्ड फॉर्म हो जाएगी रेन्ड, ठीक है, इसकी थर्ड फॉर्म हो जाएगी has it rained today. Next question पे चलते हैं, have you complete this work. You अपने आप में सब्जेक्ट है, ठीक है, यू अपने आप में प्लूरल सब्जेक्ट है, उसके साथ हैव आना एकदम सही है। उसके बाद आपका वर्ब आती है कंप्लीट, ठीक है ना, तो कंप्लीट का मतलब होता है पूरा करना, और कंप्लीट की थर्ड फॉर्म होती है कंप्लीटेड। कंप्लीट की थर्ड फॉर्म क्या होती है, कंप्लीटेड। तो you have completed the this work, you had completed this work, यानी कि यहां पर आएगा कंप्लीटेड, ठीक है। सेंटेंस ट्वेल्व देखते हैं, have you pass the exam, क्या तुमने एग्जाम को पास कर लिया है, ठीक है ना। तो यहाँ पर देखो सब्जेक्ट आपका यू है, यू के साथ हैव आना एकदम सही है, उसके बाद आपका वर्ब पास है, ठीक है ना। तो पास की थर्ड फॉर्म होती है पास्ड, क्या होती है, पास्ड, क्योंकि हमें वर्ब की यहाँ पर सेकंड फॉर्म या फर्स्ट फॉर्म यूज नहीं करनी, कौन सी फॉर्म यूज करनी है, थर्ड फॉर्म। तो you have passed the exam, ठीक है। उसके बाद क्वेश्चन नंबर थर्टीन क्या बोल रहा है, समझो इसको, what has they cook today, ठीक है ना। तो सबसे पहले आपका आ गया क्वेश्चन वर्ड, क्योंकि कौन सा टाइप है, क्वेश्चन वर्ड टाइप है। उसके बाद हेल्पिंग वर्ब आ गई, कोई दिक्कत नहीं है। उसके बाद आपका सब्जेक्ट आ गया, आपका सब्जेक्ट है दे, जो कि प्लूरल है, क्या है, प्लूरल है, तो उसके साथ हैज यूज ना होकर क्या यूज होगा, हैव। तो what have you they cook today, sentence अपने आप में एकदम सही है। सेंटेंस फोर्टीन बोल रहा है who has broke this watch, ठीक है ना, who has broke this watch, इस घड़ी को किसने तोड़ा है, ठीक है ना। तो इसका सेंटेंस बनेगा, सबसे पहले आपका क्वेश्चन वर्ड आ गया, उसके बाद क्या आ गया आपका हेल्पिंग वर्ब आ गया, ठीक है, कोई दिक्कत नहीं है। अच्छा, अब यहाँ पर आ गया वर्ब, देखो सब्जेक्ट हमें पता नहीं इसमें कौन है, ठीक है ना, कहीं ना कहीं जब हमें सब्जेक्ट इसमें नहीं पता कौन है तो यहाँ पर सिंगुलर सब्जेक्ट लेके चलेंगे, उसके अकॉर्डिंग हैज आना एकदम सही है। ब्रेक का मतलब होता है तोड़ना, किसी ने किसी ना किसी ने क्या काम करा, तोड़ने का काम करा है, तो ब्रेक अपने आप में, ब्रोक अपने आप में फर्स्ट फॉर्म है, तो इसकी थर्ड फॉर्म हो जाएगी ब्रोकन, क्या हो जाएगी, ब्रोकन। तो यहाँ पर आएगा who has broken this watch, broken this watch, ठीक है, बात आई समझ में। सेंटेंस 15 कह रहा है where have your brother gone, ठीक है। अब समझना, सबसे पहले क्वेश्चन वर्ड आना एकदम सही है, उसके बाद हेल्पिंग वर्ड आना एकदम ठीक है, उसके बाद सब्जेक्ट भी ठीक है, पर एक, एक चीज समझो, आपका सब्जेक्ट सिंगुलर है या प्लूरल, योर ब्रदर है या योर ब्रदर्स है, तो आप देख रहे हो यहाँ पर योर ब्रदर है, कहीं ना कहीं सब्जेक्ट आपका सिंगुलर है, उसके अकॉर्डिंग यहाँ पर क्या आएगा, हैज, ठीक है। क्वेश्चन बनेगा where has your brother gone, तुम्हारा भाई कहाँ गया है, ठीक है। लास्ट आता है आपका 16, why has he ring the bell, तो सब्जेक्ट आपका क्या है, सॉरी सब्जेक्ट आपका यहाँ पर है ही, ठीक है। सबसे पहले आपका क्वेश्चन वर्ड आएगा क्योंकि क्वेश्चन वर्ड टाइप चल रहा है, उसके बाद आपका हेल्पिंग और हैज आया, हैज ही के हिसाब से एकदम सही है। उसके बाद वर्ब आती है आपकी रिंग, क्या आती है, रिंग। रिंग का मतलब होता है बजाना, घंटी का बजाना, तो रिंग की थर्ड फॉर्म होती है रंग। इससे पहले वर्ब की वीडियो पढ़ी, उसको अच्छे से देख सकते हो कि किसकी कौन सी फॉर्म्स होती है, ठीक है ना। तो रिंग की थर्ड फॉर्म होती है रंग, आर यू एन जी। तो यहाँ पर आएगा why has he rung the bell, उसने घंटी क्यों बजाई। Who has sent you here, who has sent you here, ठीक है ना। तो हु अपने आप में सब्जेक्ट क्वेश्चन वर्ड है, एकदम ठीक है, स्टार्टिंग में आएगा। उसके बाद हेल्पिंग वर्ड आएगा आपका हैव, ठीक है। उसके बाद सेंट यू हेयर. अच्छा, तो यहाँ पर देखिए आप कि सबसे पहले क्वेश्चन वर्ड आया, उसके बाद हेल्पिंग वर्ब आई, उसके बाद क्या आता है, सब्जेक्ट। क्या आता है, सब्जेक्ट। तो हु हैव, यहाँ पर आ जाएगा यू, उसके बाद आपका आ जाएगा यहाँ पर सेंट वर्ब और लास्ट में हेयर, ठीक है ना। ये दोनों अदल बदल हो गए क्योंकि सब्जेक्ट की जगह पर क्या रखा था वर्ब, और वर्ब की जगह पर क्या रखा था सब्जेक्ट। लास्ट सेंटेंस है 18, हाउ मैनी क्वेश्चन वर्ड सबसे पहले, उसके बाद बॉयज, ठीक है ना। ये है बॉयज भी क्वेश्चन वर्ड में इंक्लूड हो गया। How, how many boys has complete to play the match, ठीक है ना, कितने बच्चे मैच को खेलने के लिए तैयार है, ठीक है ना। तो सबसे पहले आपने देखा है हाउ मेनी बॉयज, बॉयज अपने आप में किसको रिप्रेजेंट कर रहे हैं, प्लूरल को, ठीक है। और प्लूरल के साथ क्या आता है आपका, हैव। तो how many boys have come to play the match, ठीक है। अब आपके माइंड में आ रहा होगा सर यहाँ पर प्ले का प्लेड क्यों नहीं करा गया, तो मैंने आपको यहाँ पर दिख-, दिखा रखा है, आप देख पा रहे हो कि कम अपने आप में पहले से ही वर्ब है, क्या है, वर्ब है। तो जो आपकी फर्स्ट वर्ब यूज होती है हम उसको ही थर्ड फॉर्म में करते हैं, ठीक है ना। उसके बाद जो सेकंड वर्ब आ रही है उसको ऐसे ऐसे रहने देंगे, ठीक है ना। और कम की थर्ड फॉर्म क्या होती है, अभी लिख के दिखाया था थोड़ी देर पहले, कम की थर्ड फॉर्म कम ही होती है, ठीक है। बात आ गई समझ में। तो present perfect में इतनी सेंटेंस से प्रैक्टिस करने के लिए आज के लिए इतना ही रखते हैं। उम्मीद करता हूँ आपको समझ में आ गया होगा, और कोशिश करना कि आप इनको सभी को राइट करें नोट्स बुक पे, और इससे पहले जो वर्ब की वीडियो डाली थी उसको भी प्रैक्टिस करना, और इससे पहले जो दो सेंटेंस कराए थे उनको प्रैक्टिस करना, तभी चीज़ें अपने आप अच्छे से समझते, समझ में आती जाएंगी। अगर आप पीछे का नहीं पढ़ोगे तो सब चीज़ें ऐसी रह जाएंगी, ठीक है। आज के लिए इतने रखते हैं।